श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 25 जुलाई 2022 को श्रावण महीने का दूसरा सोमवार है। दोस्तों, साथ ही में इसी दिन पड़ रहा है भगवान भोलेनाथ का प्रदोष का व्रत, और प्रदोष व्रत का प्रदोष काल का जो समय होता है वो भगवान भोलेनाथ को बहुत ही प्रसन्न करने वाला होता है। तो दोस्तों, यह श्रावण महीने का दूसरा सोमवार बहुत ही विशेष है क्योंकि इसी दिन प्रदोष का व्रत भी पड़ रहा है। दोस्तों, इस प्रदोष व्रत के दिन, इस श्रावण महीने के दूसरे सोमवार को प्रदोष काल में आप एक ऐसा उपाय कर सकते हैं जिस उपाय को करने से अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की समस्या चल रही है, कोई काम रुक रहा है, अटक रहा है, आपने पेपर दे दिया है, आपको डर लग रहा है कि रिजल्ट कैसा आएगा, या किसी भी प्रकार की समस्या आपके जीवन में चल रही है जिससे आपको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, आप परेशान हो चुके हैं, तो उसके लिए आपको श्रावण महीने के दूसरे सोमवार को प्रदोष व्रत के दिन प्रदोष काल में यह उपाय विशेष रूप से करना ही करना चाहिए। करना क्या है दोस्तों, आपको प्रदोष काल में जो है एक लोटा लेना है, ठीक है, कोई सा भी लोटा ले लो, एक लोटा लेना है आपको, उसमें आपको भरना है जल, ठीक है। जल भरने के बाद आपको उसमें कुछ सामग्रियां डालनी है, वो आप ध्यान से सुनिए। दोस्तों, सबसे पहले आपने जो लोटा लिया है जिसमें आपने जल भरा है, उसी जल के अंदर आपको एक बेलपत्री डालनी है। अगर आपके पास एक बेलपत्री है तो एक डाल सकते हैं, अन्यथा एक से ज़्यादा है मतलब पत्री है तो आप पाँच भी डाल सकते हैं, अन्यथा कोई दिक्कत नहीं है, आप एक बेलपत्री डाल दीजिए, ठीक है। एक बेलपत्री उसी कलश के अंदर डाल दीजिए। उसके बाद एक शमी पत्र उसी कलश के अंदर डाल दीजिए, ठीक है। उसके बाद जो है हरे मूंग के दाने आप लोगों ने देखे होंगे, तो आपको कुछ हरे मूंग के दाने लेने, कितने लेने हैं, तीन से चार या चार से पाँच दाने हरे मूंग के ले लेने हैं और उसी कलश के अंदर डाल देने हैं, ठीक है। कलश के अंदर डालने के बाद आखिरी एक छोटा सा गुड़ का टुकड़ा लेना है, शुद्ध वाला होना चाहिए, झूठा वाला नहीं होना चाहिए। छोटा सा गुड़ का टुकड़ा लेना है, डिल्ली लेना है गुड़ की, और उसे क्या करना है, इसी कलश के अंदर डाल देना है। ये पूरी चार सामग्रियां आपको क्या करना है, इसी कलश के अंदर डाल देना है। अब इस कलश को लेकर, इस लोटे को लेकर आपको शिव जी के मंदिर जाना है प्रदोष व्रत के दिन, प्रदोष काल में, मतलब श्रावण महीने के दूसरे सोमवार को शाम के समय करीबन छः और सात बजे के बीच में जो शाम का समय होता है उसके बीच में आपको इस लोटे को लेकर शिव जी के मंदिर जाना है। शिव जी के मंदिर जाने के बाद शिवलिंग के ऊपर आपको इस जल को समर्पित करना है। समर्पित ऐसे करना है कि जो जो सामग्री आपने अंदर डाली है वो सामग्री आप हो जाए, ठीक है। आपको अलग से कोई सामग्री निकाल कर नहीं डालनी, जिस तरीके से आप जल समर्पित करते हैं उस तरीके से आपको करना है। जल के साथ ही जो आपने अंदर सामग्री डाली है वो आ जानी चाहिए। जल समर्पित करते समय आपको भगवान शिव के नाम का स्मरण करना है। स्मरण करने के बाद, जल चढ़ाने के बाद भगवान से हाथ जोड़कर आप जिस कामना के लिए, जिस समस्या के लिए, जिस भी काम के लिए आप यह उपाय कर रहे होंगे, वह काम, वह मनोकामना भगवान शिव से बोल दीजिएगा और भगवान के पैर पड़कर वापस घर आ जाइएगा। इस उपाय को अगर आपने श्रावण महीने के दूसरे सोमवार को कर लिया तो विश्वास मानिए आप जिस कामना से इस उपाय कर रहे होंगे आपकी वह कामना ज़रूर पूरी हो जाएगी। आपको कोई भी समस्या आती है तो comment करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।